हेलो दोस्तों, इस video में बात करेंगे विकास लाइफ के बारे में। साढ़े तीन रुपये का पेनी स्टॉक है, आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए उसके बारे में बात करेंगे इस video में। चलते हैं फंडामेंटल्स की तरफ और देखते हैं क्या कह रहा है ये counter. Current price 3.55 book value है जो काफ़ी कम है, 0.72। Price to book value अगर देखेंगे तो 4.95, कोई बड़ी बात नहीं है, 5 के नीचे है, ठीक है। वॉल्यूम आप यहाँ पे देखेंगे काफ़ी अच्छा वॉल्यूम इसमें ट्रेड हो रहा है, एक करोड़ उनतीस लाख के ऊपर का वॉल्यूम ट्रेड हुआ है। फेस वैल्यू एक रुपया है, लो 2.34, हाई 9.71, ये 52 वीक का है। ये स्टॉक मैंने इसीलिए सेलेक्ट किया है क्योंकि कल के दिन में रिजल्ट आता हुआ नज़र आया है इस काउंटर में। एंड रिजल्ट्स की जहाँ तक बात है, यहाँ पे आप देख सकते हैं 67.49 करोड़ का सेल्स है, जो कि पिछले 2019 से लेके जून 2021 में कहीं भी आप देखो हाईएस्ट 51 गया था, लेकिन इस क्वार्टर का रिजल्ट 67। जब ये 51 गया था तभी भी प्रॉफिट 0.75 था, बट प्रॉफिट के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो सबसे ज़्यादा प्रॉफिट इस क्वार्टर में होता हुआ नज़र आ रहा है। सो मुझे लग रहा है कि यहाँ से एक टर्न अराउंड स्टोरी हो सकती है, ये काउंटर काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर सकता है आने वाले समय में। शेयर कैपिटल काफ़ी कम है, 66 करोड़ का शेयर कैपिटल है, एक रुपया फेस वैल्यू है, यानी कि 66 करोड़ फ्लोटिंग शेयर्स है मार्केट में। 41 और 41 टोटल बोरोइंग्स है, 82 करोड़। कोई ज़्यादा बड़ा डेट नहीं है, 82 करोड़ का डेट है। और वहीं अगर आप बात करेंगे प्रमोटर होल्डिंग की तो वो काफ़ी कम है, 20.09। 2020 सितंबर तक काफ़ी अच्छा प्रमोटर होल्डिंग था, उसके बाद उन्होंने काफ़ी ज़्यादा बिकवाली की है। अभी 20% का जो होल्डिंग है वो प्रमोटर्स के पास है और 78% पब्लिक के पास है। ये थोड़ा प्रॉब्लम एरिया है, बट जिस हिसाब से सेल्स इंप्रूव हो रहे हैं उस हिसाब से मुझे लग रहा है यहाँ से एक रिवर्सल देखने को मिलेगा। चलिए देखते हैं चार्ट क्या कहता है, आपको कहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए और क्या स्ट्रैटेजी अपनानी चाहिए। सो ये एक ट्रेंड लाइन यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है। सबसे पहली बात, कभी भी ऐसे स्क्रिप्ट में आप इन्वेस्ट करते हैं तो एक स्टॉप लॉस ज़रूर रखिए। यहाँ पे मैं आपको सजेस्ट करूँगा तीन रुपये से लेके तीन रुपये पाँच पैसे के नीचे अगर ये काउंटर बंद होता है तो फिर एग्जिट ले लीजिए। फिलहाल 3.55 पे, यानी कि 50 पैसे का जो है वो आपको ब्रैकेट रखना है। supertrend की अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे आप देखिए तीन रुपये साठ पैसे पे इसका रेजिस्टेंस है। मुझे लग रहा है मंडे के दिन में ये ब्रेक होना चाहिए, 3.60 के ऊपर ट्रेड होना चाहिए। आपको करना क्या है उसके बारे में बात करते हैं। छोटी क्वांटिटी आप ऐड कीजिए, ज़्यादा क्वांटिटी एक साथ बाई मत कीजिए। जैसे जैसे प्राइस ऊपर जाएगा वैसे वैसे आप ऐड कीजिए, सो that आपका एवरेज जो है वो नीचे में रहे और अगर प्राइस रिवर्स होता है तो आपको एग्जिट मारने का टाइम भी मिले। अब चलते हैं वॉल्यूम के ऊपर कि वॉल्यूम क्या कह रहा है। यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो ये 7.95, यहाँ पे 7.91, ये जो प्राइस है 480 और 432, ये काफ़ी बड़ा एक रेजिस्टेंस का काम करेगा।
उसके बाद अगर आप देखेंगे इतना बड़ा वॉल्यूम कभी ट्रेड नहीं हुआ है। पिछले कुछ दिनों में भी वॉल्यूम काफ़ी कम रहा है, बट कल के दिन में फोर्टीन अक्टूबर का जो वॉल्यूम है यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ा मार्जिनल इंक्रीज़, पहले 48 34 लैक्स हो रहा था, फिर 77 लाख का वॉल्यूम ट्रेड हुआ है। बट ये जो लेवल्स है यहाँ पे थोड़ा रिस्क मुझे लग रहा है, तीन रुपया नब्बे पैसा यानी कि चार रुपये के पास, चार रुपया तीस पैसा और चार रुपया अस्सी पैसा, ये रेजिस्टेंस का काम करेगा। एक बार पाँच रुपये के ऊपर अगर ये काउंटर जाता है तो फिर काफ़ी अच्छा एक अपसाइड दे सकता है, कम से कम आठ रुपये का ये काउंटर स्टॉक प्राइस दिखा सकता है। सो विकास लाइफ में काफ़ी बढ़िया अपॉर्चुनिटी है यहाँ पे इन्वेस्ट करने का। चार्ट अगर आप देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा अप्स एंड डाउन्स, एक टाइम पे पचास साठ पैसे पे था, उसके बाद अट्ठारह रुपये का हाई बनाया एंड वहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है। बट ज़्यादा रिस्क हमें लेना नहीं है, स्टॉप लॉस रखना है। जैसे जैसे प्राइस ऊपर जाएगा आपको स्टॉप लॉस रिवाइज करते रहना है, ताकि जैसे ही स्टॉप लॉस हिट होता है आप एग्जिट ले लीजिए। और ज़्यादा क्वांटिटी एक साथ बाई मत कीजिए, थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में ऐड कीजिए सो दैट आपका पैसा सेफ रहे। Thanks for watching this video. Video पसंद आया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।